हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। मैं महेश कुमार वर्मा आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये वीडियो हमारा एसएससी जीडी 2022 का टेस्ट सीरीज नंबर 18 है, जिसमें हम लोग सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करेंगे और देखेंगे कि यहाँ से हमारे कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। दोस्तों, ये सारे टेस्ट सीरीज हमारे आपकी एसएससी जीडी 2022 के एग्जाम के सिलेबस की रिकॉर्डिंग बनाए जा रहे हैं। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सही होने पर पुनः टेस्ट सीरीज का रिवीजन करें, ताकि होने वाली एसएससी जीडी 2022 की परीक्षा के लिए आप लोग पूर्ण रूप से प्रिपेयर रहें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग टेस्ट सीरीज नंबर 18 को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है, very very important question, Gulf Stream जलधारा किस महासागर में प्रवाहित होती है? गल्फ स्ट्रीम जलधारा किस महासागर में प्रवाहित होती है? ए नंबर है प्रशांत महासागर, बी हिंद महासागर, सी अटलांटिक महासागर और डी है दोस्तों आर्कटिक महासागर। तो दोस्तों, हमारा प्रश्न था गल्फ स्ट्रीम जलधारा किस महासागर में प्रवाहित होती है? तो इसका आंसर होगा दोस्तों गल्फ स्ट्रीम जलधारा अटलांटिक महासागर में प्रवाहित होने वाली एक गर्म जलधारा है। गल्फ स्ट्रीम जलधारा अटलांटिक महासागर में प्रवाहित होने वाली एक गर्म जलधारा है। तो हमारा आंसर होगा यहाँ पे विकल्प नंबर सी। थोड़ा और ध्यान दीजिएगा दोस्तों, अगर और नज़दीकी में पूछा जाए तो अटलांटिक महासागर में दोस्तों ये उत्तरी अटलांटिक महासागर में प्रवाहित होती है। आप जानते हैं दोस्तों, बीच में विषुवत रेखा है, यानी जीरो डिग्री अक्षांश है, जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध। तो दोस्तों अटलांटिक महासागर की ये उत्तरी हिस्से में प्रवाहित होने वाली एक गर्म जलधारा है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर दो को, पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? बार बार पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों, पनामा नहर किन दो महासागर को जोड़ती है? ए नंबर है भूमध्य सागर एवं लाल सागर, बी है प्रशांत महासागर एवं अटलांटिक महासागर, सी है प्रशांत महासागर एवं हिंद महासागर और डी नंबर विकल्प है अटलांटिक महासागर एवं हिंद महासागर। तो हमारा सही आंसर क्या होगा दोस्तों? पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों प्रशांत महासागर एवं हिंद एवं अटलांटिक महासागर को, प्रशांत महासागर एवं अटलांटिक महासागर को, यानी विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। पनामा नहर प्रशांत महासागर एवं अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। एक नहर और बार बार पूछा था दोस्तों, सुएज नहर। तो सुएज नहर किन दो महासागर किन दो सागरों को जोड़ती है? तो भूमध्य सागर एवं लाल सागर को। ये दोस्तों महासागर से जोड़ती है पनामा नहर, और सुएज नहर सागर को जोड़ती है, जिसमें भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ने वाली नहर है। तो दोस्तों सुएज नहर, और यहाँ पे दोस्तों पनामा नहर था, प्रशांत महासागर एवं अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। दो क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों, दोनों इंपॉर्टेंट हैं। उम्मीद है कि आप लोगों को पूरी तरह से याद हो गया होगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीन को, ब्राजील किसका प्रमुख उत्पादक है? ब्राजील किसका प्रमुख उत्पादक है? विकल्प देखेंगे दोस्तों तो ये है कोको, बी कपास, सी काफी और डी है तंबाकू। तो हमारा सही आंसर बनेगा दोस्तों काफी, यानी विकल्प नंबर सी। यहाँ से तीन क्वेश्चन बनते हैं, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। ब्राजील प्रमुख उत्पादक काफी का है और यहाँ पर जो कहवा के बागान होते हैं ब्राजील में उनको फजेंडा के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? फजेंडा के नाम से। एक क्वेश्चन और बनता है दोस्तों, यहाँ पे एक बंदरगाह है जिसका नाम है सेंटोस। तो सेंटोस बंदरगाह को दोस्तों काफी बंदरगाह या कहवा निर्यात बंदरगाह के नाम से जाना जाता है। तो तीन क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों। ब्राजील काफ़ी का प्रमुख उत्पादक देश है, यहाँ पर काफ़ी के बागानों को फजेंडा के नाम से जाना जाता है और यहाँ जो बंदरगाह है उसका नाम है सेंटोस। बार बार पूछा जाता है ये दोस्तों काफ़ी निर्यात बंदरगाह के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखेंगे फोर नंबर क्वेश्चन, कौन सी अक्षांश रेखा भारत के मध्य से होकर गुजरती है? तो हमारा आंसर बनेगा दोस्तों कर्क रेखा। हम लोग जानते हैं कर्क रेखा भारत को लगभग दो बराबर हिस्सों में बांटती है, जो भारत के बीचों बीच से होकर गुजरती है। ये तेईस डिग्री दोस्तों, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ है, आप लोग जानते होंगे दोस्तों साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ। और ये भारत के आठ राज्यों को दोस्तों काटती है, जिसमें आते हैं गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। नेक्स्ट देखेंगे फाइव नंबर क्वेश्चन, भारत में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? ये है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, बताना दोस्तों। तो समशीतोष्ण जलवायु दोस्तों यहाँ पाई नहीं जाती, आप लोग जानते हैं एक समय निश्चित समय वर्षा होती है, बाकी समय दोस्तों गर्मी भी पड़ता है, यहाँ पे सर्दी भी पड़ता है और वर्षा ऋतु भी आती है, तो समशीतोष्ण होगा नहीं। उसके बाद भूमध्य सागरीय जलवायु दोस्तों, तो भूमध्य सागरीय जलवायु की विशेषता है कि वर्षा वहाँ पे शीतकाल में होती है। तो यहाँ पे दोस्तों शीतकाल में ऐसी वर्षा तो होती नहीं, वर्षा का एक निश्चित समय है, तो बी भी कट जाएगा। उसके बाद दोस्तों उपरोक्त में से कोई नहीं, अब होगा ही नहीं क्योंकि दो पहले ही कर चुके हैं, तो बचा क्या उष्णकटिबंधीय जलवायु, यानी विकल्प नंबर सी हमारा सही आंसर होगा। नहीं देखेंगे सिक्स नंबर क्वेश्चन, इस तरह से भी दोस्तों क्वेश्चन आप लोग अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। सिक्स नंबर क्वेश्चन दोस्तों, सोन नदी कहाँ से निकलती है ये पूछा गया है, तो हमारा सही आंसर बनेगा दोस्तों अमरकंटक पहाड़ी से। बिल्कुल फैक्चुअल क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। सोन नदी कहाँ से निकलती है? अमरकंटक पहाड़ी से। सेवन नंबर क्वेश्चन देखेंगे, किस संविधान संशोधन द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई है, ये पूछा जा रहा है दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन में। बार बार पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों, इसलिए रिवीजन के करने के कारण दोस्तों इस क्वेश्चन को अभी हम टेस्ट सीरीज से हटा नहीं रहे हैं। कौन सा दोस्तों वो संविधान संशोधन था? इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी के द्वारा दोस्तों 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई मतदान की आयु। नेक्स्ट देखेंगे eight number question, Sardar Sarovar परियोजना किस नदी पर बनाई गई है, ये हमें बताना है। बार बार पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों। अब तो हाईलाइटेड है, आप लोग जानते हैं स्टेचू ऑफ यूनिटी भी बन गया है सरदार वल्लभ भाई पटेल की, इसी पे दोस्तों। तो हमारा सही आंसर होगा नर्मदा, यानी विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे, वायुमंडल में सबसे नीचे वाली परत, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों, हम लोग पढ़ते चले आए हैं कि वायुमंडल में विभिन्न परतों का दोस्तों विवरण है या मिश्रण है आप कह सकते हैं, जिसमें सबसे नीचे क्षोभ मंडल, उसके ऊपर समताप मंडल, फिर मध्य मंडल, आयन मंडल और बहिर्मंडल। इस तरह नीचे से ऊपरी हिस्से में जाएंगे दोस्तों। क्षोभ मंडल सबसे निचला मंडल है जहां बादल बनते हुए वर्षा होती है, जो कि हमारा आंसर बनेगा। सबसे नीचे वाली परत पूछी गई है। उसके बाद समताप पड़ेगा। समताप मंडल में दोस्तों आप लोग जानते हैं कि तापमान लगभग समान रहता है, जिसके कारण दोस्तों यह वायुयान के लिए अच्छा माना जाता है। और समताप मंडल के ही ऊपरी हिस्से में ओजोन परत का विस्तार है या ओजोन परत पाई जाती है, जिसके बारे में आप पढ़ते चले आए हैं। उसके बाद पड़ेगा मध्य मंडल, आयन मंडल और बहिर्मंडल। नेक्स्ट देखेंगे सेवन नंबर क्वेश्चन, काली मिट्टी का विस्तार पाया जाता है, ये पूछ पूछा गया दोस्तों दस नंबर क्वेश्चन में। विकल्प है महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात और उपरोक्त सभी। तो हमारा आंसर क्या होगा दोस्तों? काली मिट्टी का विस्तार कहाँ कहाँ पे है? महाराष्ट्र में भी है, मध्य प्रदेश भी है, गुजरात में भी है। तो हमारा आंसर होगा दोस्तों विकल्प नंबर डी। मुख्य रूप से दोस्तों काली मिट्टी का विस्तार महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात तीनों में पाया जाता है। तो हमारा आंसर होगा विकल्प नंबर डी, उपरोक्त सभी। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। नेक्स्ट देखेंगे अलेवन नंबर क्वेश्चन, मृदा अपरदन को किस प्रकार रोका जा सकता है, ये पूछा गया दोस्तों। रोका जा सकता है किस प्रकार होता है नहीं, रोकना रोका किस प्रकार जा सकता है ये पूछा गया क्वेश्चन में, ध्यान दीजिएगा। अति चराई होगा नहीं क्योंकि इससे मृदा अपरदन होता है। वनस्पति उन्मूलन से दोस्तों उसका वन रोपण दिया गया उपरोक्त सभी, तो उन्मूलन से थोड़ी होगा दोस्तों, वनस्पति उन्मूलन से भी नहीं होगा, चराई से भी नहीं होगा। वनस्पति उन्मूलन थोड़ा सा कंफ्यूज करने वाला विकल्प दिया गया है, तो उपरोक्त सभी भी नहीं होगा क्योंकि दो पहले ही कर चुके हैं। तो बना बचा क्या दोस्तों, वन रोपण यानी वनारोपण कह सकते हैं हम दोस्तों। इसके द्वारा दोस्तों मृदा अपरदन को रोका जा सकता है, यानी विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, तमिलनाडु में शीतकालीन वर्षा का कारण। दोस्तों तमिलनाडु में पूछा गया है, ध्यान दीजिएगा, एक भारत में, उत्तर भारत में भी अलग से पूछा जाता है। उत्तर भारत में, तमिलनाडु में या फिर दोस्तों ग्रीष्म ऋतु में कई तरह से बारिश होती है। तो यहाँ तमिलनाडु में पूछा गया, लगभग चेन्नई तट आप कह सकते हैं। तो वहाँ कौन से बारिश से, मानसून से होती है? उत्तर पश्चिम मानसून दोस्तों, दक्षिण पश्चिम होगा नहीं क्योंकि दोस्तों ग्रीष्म ऋतु में यहाँ तो भारत के लगभग सभी हिस्सों में बारिश होती है, तो ये होगा नहीं। उसके बाद उत्तर पश्चिम दोस्तों ये भी नहीं होगा, आप लोग जानते हैं, पढ़ते चले आए हैं। उत्तर पूर्वी मानसून बना पश्चिमी, तो पश्चिम विक्षोभ दोस्तों ये उत्तर भारत में शीतकाल में होने वाली वर्षा है, तो ये भी नहीं होगा पश्चिम विक्षोभ। बचा क्या उत्तर पूर्वी मानसून, यानी उत्तर पूर्वी मानसून या लौटता हुआ मानसून आप इसको कह सकते हैं। विकल्प में भी दिया आता है, मानसून का निवर्तन भी दिया जाता है, लौटता हुआ मानसून भी दिया जाता है, उत्तर पूर्वी मानसून भी दिया जाता है, कई तरह से विकल्प दिए जाते हैं। तो दोस्तों यही हमारा आंसर होगा विकल्प नंबर सी, जो कि तमिलनाडु में शीतकालीन में होने वाली वर्षा का कारण है। तो थर्टी नंबर क्वेश्चन देखेंगे, नवीन जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है दोस्तों, ये पूछा गया है। जलोढ़ मिट्टी को दो नामों से जानता है, एक नवीन जलोढ़ मिट्टी, एक पुरानी जलोढ़ मिट्टी। तो नवीन जलोढ़ मिट्टी को दोस्तों खादर के नाम से जाना जाता है। अगर यह पुरानी पूछा जाता तो बांगर करते, यानी विकल्प नंबर ये कर देते। तो पुरानी जलोढ़ मृदा को हम लोग बांगर नाम से जानते हैं और नवीन जलोढ़ मृदा को, जो कि हमारा क्वेश्चन है, इसका आंसर बनेगा खादर, यानी विकल्प नंबर बी। नेक्स्ट देखेंगे फोर्टी नंबर क्वेश्चन, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत भारतीय संविधान के किस भाग से लिए गए हैं? क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यहाँ से हम कई क्वेश्चनों की चर्चा करते हैं, इसलिए इस टेस्ट से भी टेस्ट सीरीज से भी हटाया नहीं जा रहा है। तो चलिए दोस्तों इसके बारे में बात कर लेते हैं। भाग पूछा गया कि किस भाग से संबंधित है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व यानी DPSP, direct principle of state policy, जो कि दोस्तों छत्तीस से इक्यावन तक दिया गया है। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग आर्टिकल एक की चर्चा करेंगे, एक से चार तक है संघ तथा राज्य क्षेत्र, जो कि दोस्तों भाग एक है। फिर पाँच से ग्यारह सिटीजनशिप यानी नागरिकता, जो भाग दो है। फिर बारह से पैंतीस दोस्तों फंडामेंटल राइट्स है, जो कि भाग तीन है यानी मौलिक अधिकार। फिर दोस्तों पैंतीस के बाद छत्तीस से चालू हो जाएगा राज्य के नीति निर्देशक तत्व यानी डीपीएसपी, जो कि इक्यावन तक जाएगा, यह है भाग चार। तो यानी हमारा आंसर आएगा विकल्प नंबर डी। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, बार बार पूछा गया क्वेश्चन है, यहाँ से भी दोस्तों हम लोग कई क्वेश्चनों की चर्चा करते हैं, इसलिए इसका रिवीजन करना जरूरी है। केरल का प्रसिद्ध नृत्य पूछा जा रहा है दोस्तों, तो ये नंबर है कुचिपुड़ी, जो कि आंध्र प्रदेश का हो जाएगा। यक्षगान हमारा कर्नाटक का हो जाएगा। कथकली दोस्तों ये केरल का होगा। भरतनाट्यम तमिलनाडु। तो कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, यक्षगान कर्नाटक, कथकली केरल और भरतनाट्यम तमिलनाडु। तो हमारा आंसर बनेगा विकल्प नंबर सी। इसके अलावा दोस्तों दो और ध्यान दीजिएगा केरल से, एक मोहिनीअट्टम एक ओणम, यानी कथकली, मोहिनीअट्टम और ओणम तीनों पूछा है, कोई भी आए दोस्तों तो केरल का लेंगे। भरतनाट्यम तमिलनाडु हो ही गया है। उसके बाद कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश है, यक्षगान कर्नाटक है। गरबा पूछा जाए तो गुजरात आएगा, गुजरात विकल्प में नहीं है तो महाराष्ट्र आएगा। गिद्धा और भांगड़ा पंजाब का होगा। बिहू एक शब्द पूछा था दोस्तों जो कि असम का है। कथक उत्तर प्रदेश का। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, इन्हीं में से आपके आंसर मिल जाएंगे। तो ये थे दोस्तों फिफ्टीन महत्वपूर्ण हमारे आज के प्रश्न, जिसे हमें हम यहाँ पे सॉल्व किए। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने। तो इसी तरह के वीडियोस के लिए दोस्तों आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम अपने अगले टेस्ट सीरीज के साथ। Thanks for watching.